Hi guys, welcome back to my channel. तो गाइस आज की इस वीडियो में टीसीएस की तरफ से जो ऑनबोर्डिंग अपडेट आ रहे हैं और बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जो कि अपनी ऑनबोर्डिंग के लिए जा रहे हैं, फिजिकली रिपोर्टिंग करने जा रहे हैं, उनके लिए गाइस एक टीसीएस की तरफ से एक बहुत बड़ी अपडेट आ रही है जो कि उनकी Onboarding Eligibility Criteria से रिलेटेड है, जिसको गाइस आपको जानना जरूरी है कि अगर आप ऑनबोर्डिंग के लिए जा रहे हो तो क्या क्या आपके पास डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए और कौन से अगर डॉक्यूमेंट्स आपके पास नहीं है तो क्या आप एलिजिबल हो कि नहीं हो उस ऑनबोर्डिंग के लिए। सब कुछ गाइस इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। इसके अलावा मैं ये भी बताऊंगा कि गाइस किस डेट को जो अगली ऑनबोर्डिंग होने वाली है कब होगी। और भी इसके अलावा एक और मेल आया हुआ है जो कि टीसीएस जो अपने कैंडिडेट को भेज रहे हैं, सर्वे मेल है ये, इसके से रिलेटेड भी जो भी डिटेल्स है मैं आपको इस वीडियो में सब कुछ डिटेल्स में बात करने वाला हूं, तो आप वीडियो को एंड तक देखना। तो गाइज उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और गाइज आपको किसी भी IT industry से रिलेटेड या हायरिंग रिलेटेड कोई भी अपडेट चाहिए तो आप इस चैनल पे आके डेली बेसिस पे चेकआउट कर सकते हो। तो चलिए गाइज हम वीडियो का स्टार्ट करते हैं। तो गाइज आप सबको पता होगा कि टीसीएस जो है हर महीने जो है एक बैच हुआ, दो बैच हुआ, सबकी अनबोर्डिंग करा रही है। बैच वाइज सब जो भी कैंडिडेट अपनी अनबोर्डिंग के लिए वेट कर रहे हैं उनको बुला रही है। लेकिन गाइज इस दौरान अभी फिलहाल में टीसीएस जो है एक दो दिन पहले एक अपडेट लेकर आई हुई है और उन्होंने अनबोर्डिंग से रिलेटेड उन्होंने एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पर बात करी है कि अगर गाइज ये जो जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया उन्होंने बताया अगर आप वो मीट नहीं करते हो, फुलफिल नहीं करते हो तो आपको अनबोर्डिंग नहीं कराया जाएगा, आपको वेट करना पड़ सकता है। सब कुछ गाइस आपको एक मेल जो आया हुआ है उसके थ्रू मैं आपको बताने वाला हूँ। साथ ही गाइस और भी जो भी डिटेल्स है सब कुछ आपको इस वीडियो में देखने को मिल जाएगा। तो गाइस आप वीडियो को स्किप मत करना और वीडियो को एंड तक देखना। तो गाइस सबसे पहले हम इनकी जो अनबोर्डिंग से रिलेटेड जो मेल आई हुई है, जो ज्वाइनिंग लेटर जो भेजे हुए हैं उसमें किस नाम से मेल आया इसके बारे में पहले देख लेते हैं। इसके बाद हम लोग एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में देखेंगे, फिर हम सर्वे मेल से रिलेटेड जो भी डिटेल्स है उसको हम लोग देखने वाले हैं। तो सबसे पहले इन्होंने बोला हुआ कि welcome to TCS experience, physical joining at TCS training location. दो पीएम को आठ मार्च को कनेक्ट सेशन हुआ था, लेकिन गाइस जो डेट ऑफ ज्वाइनिंग है ये अट्ठाईस मार्च को होने वाली है। तो गाइस अट्ठाईस मार्च के जितने कैंडिडेट हैं वो उनके लिए सबसे बड़ी अपडेट ये है। इसके अलावा इन्होंने आगे मेल में बताया हुआ था कि warm welcome to Tata consultancy services limited, trust you and your loved ones are keeping safe. इसके अलावा इन्होंने आगे इसमें बताया था कि सात मार्च को ये ज्वाइनिंग लेटर जो है भेज रहे हैं सारे कैंडिडेट्स को, सात को भी आया, आठ को भी आया हुआ है और इनकी ज्वाइनिंग जो है अट्ठाईस मार्च को ये कराने वाले हैं। तो गाइज इसके बारे में भी मैं आपको लास्ट वीडियो में बताया था, तो वहां से भी डिटेल्स देख सकते हो। तो इस पे ज़्यादा हम टाइम नहीं वेस्ट करेंगे और आपको जो भी है यहाँ से आप लोग देख सकते हो। आपको ज्वाइनिंग लेटर अगर आपको डाउनलोड करना है तो इनके जो पोर्टल इस पर जाके आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। इन्होंने आगे बोला कि आपको फिजिकली रिपोर्ट करना है टीसीएस ट्रेनिंग लोकेशन पे, जो ज्वाइनिंग लेटर पे आपकी जो डेट मेंशन हुई है उस दिन को जाना है, यानी कि आपको अट्ठाईस मार्च को जाना होगा। तो गाइज ये रही तो जो मेल टीसीएस टीसीएस की तरफ से आया हुआ है। इसके बाद जो अगला इन्होंने एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बात करी है जो कि आप लोग के लिए सबसे इंपॉर्टेंट होने वाला है। इन्होंने general eligibility for TCS onboarding के लिए बताया हुआ है कि candidate should have completed all semester exam including viva wise for joining TCS. आपके जितने भी सेमेस्टर के एग्जाम होते हैं सारे कंप्लीट होनी चाहिए। इसके अलावा candidate should have 60% overall और 6 CGPA overall आपके पास परसेंटेज होना चाहिए, 50% ओवरऑल और 5 CGPA overall if you your highest qualification in BCA, BA, BSc, CA. अगर आपने BCA, BA, BSc या CA किए हुए हैं तो अगर आपके पास 50% अगर मार्क्स हैं या 5 CGPA है then आप लोग एलिजिबल हो इसके लिए। अगर आपने और डिग्री से ग्रेजुएट किया हुआ है तो आपके पास 60% ओवरऑल परसेंटेज होना चाहिए या 6 CGPA होना चाहिए। ये इन्होंने अपनी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में बताया, तो ये आपकी फुलफिल होना चाहिए। अगला पॉइंट बोला है कि please let us know in advance if there are any gap more than 24 months from your 10th standard to highest qualification, then आप लोग एलिजिबल हो, अदरवाइज आप लोग नहीं हो। तो ये भी आप पॉइंट आप लोग के लिए सबसे इंपॉर्टेंट थी। इसके अलावा आगे इन्होंने बोला हुआ है कि immediately after this mail do register for the Webex session on pre onboarding process using the link given below. ये गाइज आप लोग ज्वाइन हुए होंगे 8 मार्च को। इसके बाद गाइज एक और मेल आया सर्वे मेल से, उसको भी हम लोग एक बार देख लेते हैं। तो गाइज ये रही आपकी सर्वे मेल जो कि ज्वाइनिंग कंफर्मेशन सर्वे मेल है ये, जो कि TCS एक्सप्लोर की तरफ से आपको आई हुई है। इन्होंने गाइज इसमें बोला हुआ है कि dear candidate welcome to TCS, we are delighted that you are embarking your career with TCS and we look forward to you joining us as per the schedule data mentioned in your TCS joining letter. ये इन्होंने बताया हुआ। इसका आगे जो इन्होंने बोला to enable a smooth onboarding we request you to take a short survey today. ये सर्वे करा रहे थे अगर आपने ऑनबोर्डिंग से रिलेटेड जो भी मेल रिसीव किए होंगे। The information requested here are required to know your readiness to join TCS on date mentioned in your joining letter. ये भी आप लोगों के लिए सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आगे इन्होंने बोला हुआ कि your response to this survey is critical as further document verification will be initiated for you in case we receive positive response from you. अगर आपके साइड से पॉजिटिव रिस्पॉन्स आते हैं देन ये आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो होता है उसको इनिशिएट करेंगे। ये सारे चीजें हैं जो कि टीसीएस ने मेल में बताया हुआ है। इसके अलावा गाइस हम लोग देख लेते हैं किस किस लोकेशंस के लिए ये ज्वाइनिंग होने वाली। तो गाइज ये जो ज्वाइनिंग होने वाली है जिनकी गाइज 21 मार्च को डीओजे का मेल रिसीव्ड हुआ था, उनकी ट्रेनिंग एंड ज्वाइनिंग जो है हैदराबाद होने वाली है। Preferred location Hyderabad, Bengaluru and Chennai होने वाली है। मैप टू बीटीजी यूनिट में हुआ है इनका। आईपीए क्लियर्ड विथ 91%। अगर आपके आईपीए क्लियर्ड है और 90 प्लस है तो आप लोगों के लिए भी ये 21 मार्च को ये डेट ऑफ ज्वाइनिंग है और आप ज्वाइन करने जा रहे हो। इसके अलावा जो 28 मार्च के लिए उनके लिए भी एक बार देख लेते हैं, जो 21 मार्च के लिए उनके लिए कुछ पॉइंट है उसको एक बार चेक कर लेते हैं। यहाँ पे गाइस डीओजे जिनका 28 मार्च को रिसीव्ड हुआ है उनकी लोकेशन चेन्नई होने वाली है। ये जो प्रीफरेंस दिए थे उसके अकॉर्डिंग नहीं मिला है, इनकी आईपीए क्लियर नहीं है फिर भी इनको मेल रिसीव्ड हुआ है। इसके अलावा जो गाइस 21 मार्च को जिनकी ऑनबोर्डिंग से रिलेटेड वेट कर रहे थे और उनको डीओजे का मेल रिसीव्ड हुआ, उनकी लोकेशन कोलकाता है। इनका आईपीए क्लियर नहीं हुआ था फिर भी हो गया, not mapped है ये। रेफरेंस जो प्रेफरेंस लोकेशन है ये इंदौर, पुणे एंड दिल्ली है।
इसके अलावा गाइस जो अगला है जिनकी ज्वाइनिंग डेट 28 मार्च को आई है, इनकी आईपीए क्लियर नहीं है, फिर भी इनको रिसीव्ड हुआ है, लोकेशन चेन्नई होने वाली है। इसके अलावा 21 मार्च को एक और मेल कैंडिडेट्स को आया था जिसमें इनकी जो लोकेशन कोलकाता है, not preferred है, ये जो लोकेशन प्रेफर्ड नहीं था, not clear, IP इनकी क्लियर नहीं है और ये not pre mapped है। तो गाइस इन।